पाइनली गौतम गंबीर टीम इंडिया के हेड कोच बन गए है ये ओफिशल हो गया है जैशा ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट करके ये बता दिया है कि गौतम गंबीर अब टीम इडिया के नए हेड कोच होंगे और काफी लंबा चोड़ा जो पोस्ट है वो जैशा ने लिखा है अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर साथी साथ राहुल द्रविड को भी वहाँ पर ठैंक यू कहा है और फिर उसके बाद उन्होंने नहीं पोस्ट डाली कि जहांपर गौतम गंबीर को उन्होंने कॉंगर्चुलेट किया और कहा कि भाई टीम इंडिय में आप हार्दिक पांडिया प्लस गौतम गंबीर की जुगलबंदी देखेंगे और वंडे फॉर्मैट और टेस्ट फॉर्मैट में एट लिस्ट अगले साल तक रुहिच शर्मा प्लस जो गौतम गंबीर है उनकी जोड़ी आपको दिखाई देगी तो यह बहुत अच्छ का पता लग गया और गौतम गंबीर ही फाइनली टीम इडिया के नए हैड कोच होंगे जो मीडिया ने इतने समय से लगाता रिपोर्ट की थी वो सब सच शाबित हुआ है कि अब गौतम गंबीर टीम इंडिया के नए हैड कोच बनेंगे और यह चीज जैशा ने खुद ने लुएर बहुत एक्साइट GOP मने कोच किसी दिन मैं त्रीके से छीजों को वूचिंग करूँगा तो अब अब झाहता इंटरेस्टिंग इन फेसे देखने के लिए बहुत excited हूँ कि गौतम गंबीर किस तरह से टीम को चलाते हैं क्या वो star players वाला culture खत्म करते हैं क्या वो senior players वाला culture खत्म करते हैं क्या वो young team को जादा preference देंगे या फिर senior खिलाडी को जादा तवज्ज़ देंगे ये एक देखने वारी बात होगी हला कि जैशा का उपर announcement पहले ही हो गया था कि भाई रूहित शर्मा अगले साल तक at least कप्तान बने रहेंगे टेस्ट और वंडे में और टीट्विंडी की कप्तानी जहां तक माना जा रहा है कि हार्दिक confirmation नहीं पर जल्दी हो सकता है कि ये भी announcement हो जाए कि हार्दिक पंडिया भारत के अगले टीट्विंडी के कप्तान होंगे पर जब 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 रोहित शर्मा नहीं रहेंगे तो वो डियाई में की बाद में सब चीजे ठीक हो गई थी पिछले साल जो चीजे चली थी और इस बार तो देखें इन दोनों की बीच दोस्ती हो गई थी और उससे पहले दस साल पहले 2013 में इनकी बीच लड़ाई होई थी तो अकसर गौतम गंबीर विराट कोली पर भी काफी बयान देते रहते हैं तो बड़ा इंटरस्टिंग ये फेज रहेगा जहां पर रोहित शर्मा विराट कोली ये दोनों गौतम गंबीर के अंडर रहेंगे अब क्या गौतम गंबीर जो को स्तार पड़ाई क Een क्लचर करेंगे खत्म करेंगे सबसे बड़ा सवाल ही कि इस चीज को खुतम कोदे की बाई किसी चीजा हें इंड़जेटोट को इतनी प्रीक्रेश नहीं मिलना चीए जो टीम को मेले तो टीम से बड़ा कोई कि भाई वो कुछ भी कभी भी किसी को बोल सकते हैं, उनकी press conference देखना interesting रहेगी, जब भी वो आएंगे, और कप्तान से क्या bonding रहती है, किन खिलाडियों को सुनते हैं, क्या reason रहता है, मतलब अबना लोग तो excited हैं कि गौतम गंबीर बता और coach कैसे रहेंगे, बढ़ना जब मीडिया, मीडिया से जब गौतम गंबीर का interaction होगा न, वो शाद सबसे exciting part होगा, क्योंकि जब गंबीर press conference में आएंगे, जब तीखे सवाल पूछी जाएंगे, उसका जवाब गंबीर कैसे देते हैं, क्या घुमा फिरा कर देते हैं, आउद रवल की तरह हैं, या सीधा answer देते हैं, start players वाला जो culture है, उसको किस तरह से गौतम गंबीर handle करेंगे, विराट कोली रोहित शर्मा इनकी जो रेस्ट वाली चीज़े हैं, especially विराट कोली का रेस्ट वाला जो इशू है, जो लोगों को लगता है, तो उस बारे में गौतम गंबीर कैसे रियाक करेंगे, मतलब बहुत सारे सवाल हैं, जिनका जवाब अब गौतम गंबीर से हमको मिल जाएगा, बड़ा मज़ा आने वाला है, बहुत जादा मज़ा,